हेलो फ्रेंज तारक मैता का उल्टा चश्मा शो में वापस एंट्री हो चुकी है हमारे जेठालाल जी की तो क्या अब आने वाला है बापु जी का सच सब के सामने जी हाँ दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूट्यूब चानल पर और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बापु जी रोज सुबा जल्दी उठते हैं और जल्दी उठने का ही उपदेश भी लेते हैं लेकिन आज कुछ खास होने वाला है जी हाँ दोस्तों आप सभी देखेंगी कि जेठालाल वापस आ जाएंगे आते वक्त रास्ते में उन्हें बबीता जी और आयर भाई मिलेंगे जिसके लिए बबीता जी को वो थैंक्स कहेंगे तब बबीता जी उन्हें बताएंगी कि वो नोंने बापु जी का ध्यान अच्छे से रखा लेकिन वो खाना लेकर जब उनके पास गई तो उन्होंने कहा कि वो डिनर अपने दोस्तों के साथ बाहर करने जाने वाले है और इतने में ही अईयर यहां पर कहेगा सिर्फ डिनर ही नहीं और भी कुछ तो यहां पर हमारे जेठालाल जी हैं वो यहीं करेंगे और भी कुछ का क्या मतलब तो यहां पर जेठालाल को सिर्फ एकी जवाब मिला कि घर जाओ खुदी पता चल जाएगा अब घर पहुंचते ही हमारे जेठालाल फोन करेंगे बापू जी को लेकिन बापू जी अब तक सो रहे हैं जी हाँ दोस्तों वो दर्वाजा खोलने की हालत तक में नहीं है दर्वाजा पीटने के बाद जेठालाल उनने कॉल करके उठाने की कोशिश करेंगे और यहां पर आपको पता चलेगा कि बापुजी पहली बार इतनी देर तक सोते हुई नजर आएंगे पहली बार तो डॉक्टर हाती को वो बहाना लगा कर बच गए लेकिन इस बार वो अपना पाटी शाटी का सच कैसे चिपाएंगे यह देखना काफी जदा इंटरस्टिंग होने वाला है फिलाल आज के लिए बस इतना ही नमस्कार